हेलो एवरीवन, कैसे हो? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek. तो आज है 15 जुलाई और जैसा कि Indian Navy ने अनाउंस करा था, उनके नोटिफिकेशन में भी ये चीज़ थी कि एसएसआर के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म होंगे वो 15 जुलाई 2022 से स्टार्ट हो जाएंगे। तो आज से इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, मैंने लॉगिन कर रखा है एक कैंडिडेट के डैशबोर्ड में, और यहाँ पर आप अगर आते हो तो करंट अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर जो ये करंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, यहाँ पे अग्निवीर और ऑफिसर आपको देखने को मिलेगा। आधार वेरीफाइड है, you can apply for these jobs. यहाँ पे थोड़ा नीचे आते हैं, Agniveer S S R M one twenty twenty two batch 15 जुलाई से स्टार्ट हो रही है, 22 जुलाई तक चलेगी। इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन। यहाँ पे थोड़ी डिटेल्स दी गई है, तो हम डिटेल्स को एक बार देख लेंगे, उसके बाद हम आगे देखते हैं कि बाकी सारी क्या चीज़ें हैं। और आपको ये भी मैं दिखाऊंगा कि टोटल नंबर ऑफ फॉर्म्स कितने हैं अभी तक अप्लाई हुए। तो एज you can see यहाँ पे पीडीएफ भी दी गई है और डिस्क्रिप्शन भी लिखा गया है। उसके नीचे अगर देखोगे तो जेंडर मेल लिखा गया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। नॉन आर्टिफिसर यहाँ पे देख सकते हो मेल लिखा गया, only male, S S R M दिया गया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। ठीक है, अब थोड़ा और नीचे आ जाते हैं। ये डेट ऑफ बर्थ दी गई है यहाँ पे और बताया गया कि क्या होना चाहिए। फिजिक्स और मैथ्स तो आपका होना ही चाहिए, मिनिमम 33 मार्क्स। ये पता नहीं क्यों लिख रखा है इन्होंने, क्योंकि इससे इनका कोई लेना देना तो है नहीं। चलो ये तो होगी बात ये थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन के बारे में। और फिर से हम बैक कर लेते हैं और चलते हैं अप्लाई वाले पेज पे। <coughs> अप्लाई वाले पेज पे, और यहाँ से अब हम चेकआउट करेंगे कि क्या डिटेल्स हैं और कैसे हमें अप्लाई करना है। ठीक है, तो यहाँ अप्लाई now पे एक बार ये जो है इस पर क्लिक करता हूँ मैं और फिर देखते हैं आगे होता है क्या है। वैसे अगर बात करूँ तो वेबसाइट सही तरीके से वर्क कर रही है, ज़्यादा स्लो नहीं है। फिर भी आने वाले टाइम में वेबसाइट ज़रूर स्लो होगी, तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन होगा वो भी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगा। ओपन हो रही है, लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूं कि टेलीग्राम पर अगर आपने अभी तक मुझे ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram Channel का, वहां से जाकर टेलीग्राम पर ज़रूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि अभी आपको जो भी डाउट्स होंगे ना, आपको जो भी पूछना होगा, जो भी चीज़ें क्लियर करनी होगी, वो आप टेलीग्राम पर डायरेक्टली मुझसे पूछ पाओगे। तो प्लीज़ लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाओ, ज्वाइन करो और वहाँ पर फ़ायदा उठाओ उसका। ठीक है, तो ज़रूर ज्वाइन कर लेना। एक और बात आपको बता दूँ, Rakshak App है जहाँ पे बहुत जल्दी नेवी के लिए फ्री मॉक टेस्ट आने वाले हैं और पेड मॉक टेस्ट भी आने वाले हैं। उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उस Rakshak App को ज़रूर इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में और लॉगिन करके रख लेना। बहुत जल्दी वहाँ पे बहुत सारा कंटेंट आने वाला है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक प्रोवाइड कर दिया है उसका। अब बात कर लेते हैं इसके ऊपर। यहाँ पे थोड़ी नोट्स दिए गए हैं कि आपका एलिजिबल होना ज़रूरी है कैडर के लिए। डुप्लीकेट एप्लीकेशन, यहाँ पे डुप्लीकेट एप्लीकेशन के लिए भी दिया गया है कि if candidate submit duplicate application his candidature will be cancelled at any stage of selection process.
ओके, तो ये तो होगा, डुप्लीकेट करोगे तो। I understand that I I will be discharge as unsuitable if during training I do not show satisfactory progress. ठीक है, अब थोड़ा ये नीचे वाला हम केयरफुली पढ़ लेते हैं। I agree to terms and condition, I agree to appear for online examination if scheduled by the Indian Navy and agree to payment of fee for the same. तो ये फिर से सेम चीज़ लिखी गई है, अब इसके लिए क्या बोले हम। यहाँ एम के लिए देख सकते हो, अग्निवीर एम के लिए यहाँ पे चीज़ें दिख रही हैं। अब थोड़ा अगर आप नीचे आते हो तो ये देखो, total application received so far Agniveer male के लिए ही यहाँ पे अभी दिखा रहा है, और बयासी सौ उनतालीस आज ही इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हुए हैं और अभी तक आठ हज़ार दो सौ उनतालीस लोगों ने अप्लाई कर दिया है। सोचो अगर ये चीज़ ऑनलाइन होती, अगर एग्जामिनेशन ये ऑनलाइन मोड में लेते, जिसका पता नहीं ये लेंगे या नहीं लेंगे, लेकिन आने वाले टाइम में ज़रूर लेंगे, तो ये जो फॉर्म का आंकड़ा है और ज़्यादा होता। और नेवी में मुझे लगता है एयरफोर्स वाला भी रिकॉर्ड टूट जाएगा अगर उनको टाइम मिलता है और वो अप्लाई कर पाते हैं तो। बहुत ज़्यादा लोग अप्लाई करने वाले हैं। तो अभी टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितने अप्लाई हुए हैं, बयासी सौ उनतालीस। आने वाले टाइम में अलग-अलग टाइम पे मैं आंकड़े आपको देता रहूंगा, इसीलिए आप लोग टेलीग्राम पर ज्वाइन करके रखो। और बाकी कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना, और Indian Navy की हर एक अपडेट पाने के लिए, साथ ही साथ बेस्ट तरीके से प्रिपरेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। फिलहाल इतना ही, मिलता हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखो, सबका ख्याल रखो। Thank you so much everyone, Jai Hind.